आप कितने सुन्दर हैं कितने आकर्सक हैं इन चीजों पर गरह का बहुत बड़ा असर परता है आपकी बैक्तित आपकी सुन्दरता और आपके गरह में क्या संबंध है इन चीजों की चर्चा करेंगे तो बने रही हमारे साथ हम आपको बताएंगे कि अगर चंद्रमा कमजोर है तो किस तरह से ये आपकी सुन्दरता और आपके बैक्तित पर प्रभावव डालता है चंद्रमा अगर आपकी कुंडली में कमजोर है तो सरीर निश्टेज हो जाता है आँखों के नीचे काले घेरे हो जाते हैं बाल सफेद होने लगते हैं चेहरे पर कोई तेज नहीं होता है इसके साथ साथ आपकी आँखों में भी कोई चमक नहीं होती है सरीर में आकरसन चमता नहीं होती है खून की कमी और कमजोरी की समस्या हो जाती है तुचा में रूखापन हो जाता है अगर आप नाखून से अपनी सरीर के किसी भाग में लाइन खीचेंगे तो अगर आपकी चंद्रमा कमजोर है तो वो लाइन आपको सीधी सीधी दिखेगी और उसमें रूखापन भी आपको दिखेगा सरीर से अजीब से गंध आती है अगर आपका मून आपके कुंडली में परवल नहीं है तो सरीर से अजीब से गंध आने भी लगती है तो इन चीजे या इन लक्षनों को देख करके आप समझ सकते हैं कि आपका चंद्रमा कमजोर है इसके साथ सद हम आपको बताते हैं कि अगर आपका मून आपके कुंडली में कमजोर है तो किस तरह से इसको परवल करके आप अपने चंदरमा को मजबूत कर सकते हैं और अपनी सुन्दरता और ब्यक्तित को निखार सकते हैं तो सबसे पहला उपा है खुब पानी पिए लेकिन चाय कम पिए पेर पोधों और बच्चों के संपर्क में जादा आ रहे हैं बच्चों के साथ खेले बच्चों के लिए चॉकलेट लाएं तो बच्चों के संपर्क में रहने से आपका मन भी परसंद होगा और आपका मून भ करके असनान करें केब्रे का जल आपको मार्केट में असानी से मिल जाएगी इसके साथ साथ हम ये भी कर सकते हैं कि अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा परवल नहीं है कमजोर है तो आप गौल्ड या सोना कम पहने और आँखों में गुलाब जल डालें या गुलाब जल की अपने आखों में मार सकते हैं घर में गाय के घी का दीपक सुभा साम जलाए ये बहुत उत्तम उपाय है अगर आपकी चंद्रमा कमजोर है तो गाय की घी का दीपक जलाने से सुभा साम निश्चित रूप से आपका मून स्ट्रोंग होगा इसके साथ साथ आप अपने माता जी का भी ख्याल रखें उनकी देखभाल करें या उनको कोई दिक्कत है तो उनकी हाल चाल भी पूछते रहें ताले रंग के कपड़े का परियोग आपको नहीं करना है अगर आपका मून खराब है या कुंडली में स्ट्रोंग नहीं है तो काले रंग के कपड़े का परियो उसको खोल करके रख देते हैं या किसी नल से टप टप पाने पानी चलते रहती है तो इन चीज़ों को किरपया बंद करवा ले नहीं तो आपका मुन खराब होगा और आपको समस्या परदान करेगी अब हम चर्चा करते हैं कि अगर आपके घर में नाकरत्मक उर्जा है या इसके सिकार है तो इसके लिए क्या आप खास महाँ उपाय कर सकते हैं देखिए अपने बेडरूम में एक घी का दीपक जला करके टेबल पर रख दें और अगर ये दीपक 15-20 मिनट तक भी जल गई तो जितने भी निगेटिव इनर्जी आपके घर में है या आपके बेडरूम में है उस निगेटिव उर्जा को नाकरत्मक उर्जा को ये दीपक सोख लेगा और आपको अच्छे निंद आएगी और आपका जो जीवन है वो भी सुलब हो जाएगा तो मैंने आज आपको बताया कि अगर आपका मून आपके कुंडली में परवल नहीं है या आप देखनी में सुन्दर नहीं लगते हैं आपका ब्यक्ति तो अच्छा नही है तो किस तरह से मून को स्टोंग करके चंद्रमा को मजबूत करके आप अपने आपको सुन्दर और आकरसक बना सकते हैं आज के लिए बस इतना ही अगर आपको ये भीडियों पसंद आए तो किरपयाई से लाइक करें सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भ और अपने ब्यक्तित को निखार सके धन्यवाद